जो कोई शिक्षा की अहमियत को जानता है, जो भली भांति शिक्षा को पूजता है, वो जानता है कि Khan sir क्या शख्स हैं। क्योंकि आज के समय में शिक्षा में धर्म को जोड़कर नहीं देखना चाहिए, शिक्षा को सबको एक समान देखना चाहिए। यार मुझे समझ में नहीं आ रहा कि ट्विटर पर Khan sir के बारे में इतना गलत गलत चीज़ें क्यों ट्रेंड की जा रही है। सबसे पहले आपको ये जानना चाहिए कि किसी teacher का धर्म नहीं होता, क्योंकि teacher सबके लिए एक समान होता है। और जो लोग ट्विटर पर आज के समय में आग लगाए हैं, तो मैं उनसे बोलना चाहता हूं कि किसी भी teacher का कोई धर्म मजहब मायने नहीं रखता, क्योंकि उसके लिए शिक्षा मायने रखता है। वो अपने स्टूडेंट को कैसे शिक्षा देना है वो सबसे अधिक मायने रखता है। कोई बोल रहा है कि Khan sir हिंदू है, कोई बोल रहा है मुस्लिम है, उनका नाम अमित सिंह है, कोई बोल रहा है उनका नाम फैजल खान है। अरे भाई ये सब डिबेट करने से क्या फ़ायदे? आप लोग ट्विटर पर ट्रेंड करा क्या क्या साबित करना चाहते हैं? खुद सा Khan sir बोलते हैं कि मेरा कोई धर्म नहीं है, कोई मजहब नहीं है, मेरा एक ही धर्म है क्योंकि मैं एक भारतीय हूँ। क्योंकि इस बात से भी आपको स्पष्ट नहीं हुआ। और बहुत सारे बहुत महानुभावक बोल रहे हैं कि पहले तुम अपना बैकग्राउंड देख लो, पहले तुम ये देख लो कि तुम हो क्या। तो सबसे पहले आप लोगों को लिए मैं बताना चाहता हूं कि जब Khan sir की मानसिकता इतना महान है तो आप खुद क्यों ट्विटर पर ट्रेंड करा रहे हैं? आप भी एक स्टूडेंट है, भली बात ही समझते हैं कि वो अकेला एक ऐसा बंदा सोलह लाख गरीब बच्चों को पढ़ा रहा है, वो भी दो सौ रुपये में। आप में मादा है, आप कर सकते हैं। बहुत सारे teacher होते हैं जो पैसों के पीछे भागते हैं, लेकिन Khan sir पैसों के पीछे नहीं भागते हैं, वो देश को सर्वोपरि मानते हैं। तो इस समय जरूरत है देश को सर्वोपरि रखने की। जो हमेशा अपने video में बात करते हैं, देश को हमें सर्वोपरि रखना है, क्योंकि हम देश के एक भारतीय नागरिक हैं। भारतीय नागरिक होने के नाते सबको हमें एक समान से देखना है। इसमें हिंदू क्या, इसमें मुस्लिम क्या, अरे भाई इससे क्या फायदे? इसको आप ट्रेन करा के क्या साबित करना चाहते हैं? और एक जो teacher होता है, एक महान सोच वाला इंसान होता है, जो समाज का निर्माता होता है, आप उसे बदनाम कर रहे हैं कि जो एक इंसान गरीब बच्चों को पढ़ाने के लिए सब कुछ त्याग कर भली भांति उसको कैसे मनोरंजन के साथ पढ़ाता है वो वो जानता है। बहुत सारे teacher हैं जो जी के जी एस पढ़ाते हैं, बहुत सारे ऐसे बहुत सारे महानुभाव teacher हैं, क्यों उनको बच्चा पसंद नहीं करते, क्यों Khan sir को पसंद करते हैं? क्योंकि उनका भोजपुरी स्टाइल ही अलग है पढ़ाने का, उनका अलग अलग कंटेंट है, वो अलग अलग कंटेंट में पढ़ाते हैं भाई। लेकिन इससे आपको क्या प्रॉब्लम हो रहा है कि वो हिंदू है कि मुस्लिम है? जो खुद वो बंदा बोल रहा है कि मैं एक भारतीय हूँ और भारतीय होने के नाते मैं सबको एक समान देखता हूँ, तो आपके लड़ने से, झगड़ने से, ट्विटर ट्रेंड करने से कुछ नहीं होता।
क्योंकि आज के समय में शिक्षा सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और धर्म से बड़ा शिक्षा है, और शिक्षा से ही इंसान महान बनता है, शिक्षा से ही इंसान में अच्छी अच्छी सोच आती है और अपने आप को मोटिवेट करता है और समाज में अपने आप को स्थापित करता है। तो Khan sir बड़ी मेहनत के साथ अपने आप को स्थापित किए हैं। वह बोल रहे थे कि मुझे सेना में जाना चाहिए था, मैं अभी भी इतना बड़ा इंसान बन चुका हूँ, बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, लेकिन अभी भी मुझे मौका मिलेगा तो मैं ज़रूर जाऊँगा। दोस्तों आप खुद सोच सकते हैं कि अभी भी वो इंसान इतना बड़ा हो गया है, बच्चों से बहुत प्यार करते हैं और बोले, बोल रहा है कि अगर मुझे सेना में जाने का मौका मिलेगा तो मैं ज़रूर जाऊंगा। आप उसका सोच को पकड़िए, उसको बातों को नहीं। अगर आप उसका सोच को पकड़ेंगे तो भली बात उस इंसान को जान जाएंगे। उस गरीब से आके जाके पूछिए जिसके पास पटना में पढ़ने का पैसा नहीं था। पटना में फीस पता है कितना है? तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार रुपया है। क्या कोई ऐसा टीचर है जो दो सौ रुपये में ऑनलाइन क्लासेस कराता हो? कोई है आपके नज़र में? नहीं है। और Khan sir अप, अपना यूट्यूब खोल कर रखते हैं, उसमें डाउनलोड का जो ऑप्शन है ना वो खोल कर आता है, उसमें डाउनलोड का ऑप्शन क्रॉस नहीं दिखाता है, कोई बच्चा आसानी से पढ़ सकता है और वो फ्री में दिखाते हैं। बहुत सारे ऐसे टीचर्स होते हैं जिनका देखा जाता है कि अकाउंट लॉक होता है, वो दूसरे ऐप के जरिए पढ़ाते हैं, वो पैसों के पीछे भागते हैं, वो इंसान बनाने के पीछे भागते हैं कि किसी भी बच्चे का कैरियर बन जाए और वो महान इंसान बन जाए और वो अपने परिवार का नाम रोशन करे, एक अच्छा पद पर जाकर बैठ जाए। आपके जैसे घटिया सोच नहीं रखें कि Khan sir ये हैं, Khan sir वो हैं, Khan sir ये कर रहे हैं, Khan sir वो पढ़ा रहे हैं, Khan sir चिल्लाना कर रहे हैं। चिल्लाना ढेकाना सब कर लें आप, लेकिन आपके चिल्लाने से, आपके बोलने से कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि उससे Khan sir का कोई फर्क पड़ने नहीं वाला। Khan sir भली भांति जानते हैं कि मुझे अपने कर्तव्यों का कैसे निर्वहन करना है। तो ये Khan sir का सपोर्ट में है, क्योंकि मैं ये Khan sir का सपोर्ट में बना रहा हूँ, क्योंकि हम एक सही सोच वाले इंसान हैं जो कोई शिक्षा की अहमियत को जानता है, जो भली भांति शिक्षा को पूजता है, वो जानता है कि Khan sir क्या शख्स है। क्योंकि आज के समय में शिक्षा में धर्म को जोड़कर नहीं देखना चाहिए, शिक्षा को सबको एक समान देखना चाहिए। जब क्लासेस होती हैं तो उसमें तो सब, सभी लोग बैठे होते हैं, तो उसमें कोई देखा जाता है कि ये लड़का वो धर्म का है, ये लड़का उस धर्म का है। सबको एक समान नज़र से देखते हैं, कोई भी टीचर हो। और बहुत सारे महानुभाव बोल रहे हैं कि तुम अपने पहले खानदान को देख लो, Khan sir के पहले भाई आप अपने मानसिकता को देख लें, आप उनके खानदान को क्या ढूंढेंगे। जितनी उम्र में वो नाम कमा लिए हैं, आपके बोलने से कुछ नहीं होगा, उस उम्र में आपने नाम नहीं कमाया होगा। तो भली या भांति आप उस चीज़ को छोड़ दें और अपने परिवार का भरण पोषण करें। social media पर ये ना बोले कि ये इंसान वो है, ये इंसान वो है।
Khan sir भली भांति पता है कि उनको क्या करना है और बच्चों को कैसे मनोरंजन करके पढ़ाना है। आप अभी उनको बदनाम कर रहे हैं, ट्विटर पर ट्रेंड कर रहे हैं, तो क्या आपको लगता है कि ट्विटर पर ट्रेंड करने से उनका मनोबल गिर जाएगा, वो पढ़ाना छोड़ देंगे? वो और मजबूती के साथ पढ़ाएंगे, मजबूती के साथ आगे बढ़ेंगे और मजबूती के साथ आज 16 लाख बच्चे हैं ना, कल के समय में 1 करोड़ बच्चे उनके साथ संपर्क में आकर पढ़ेंगे। यही नहीं देश विदेश के बच्चे भी पढ़ते हैं। तो आपको ये सोच होनी चाहिए कि शिक्षा में किसी धर्म मजहब मायने नहीं रखता, सिर्फ मायने रखता है तो सिर्फ शिक्षा, क्योंकि हर एक इंसान के लिए शिक्षा बराबर होता है। तो आप भली भांति ये सब ट्विटर पर ट्रेंड ना करें और उस महान इंसान को बदनाम ना करें।